हम आपको यग्री प्रोड़क्ट की मतलब कि हम हमारी नए शीरीज आपके सामने लेकर आ रहे हैं यहीं प्रोड़क्ट के किए फॉन्हस की बुब्क नाम है यृक का गुद्ध कर एकिस तरह उसको इस्तिमाल करना लार को बढनाता है किस तरह से पाने कि भबत को काम करता है तो सबसे पहले में को बता जाहता हूं कि वेपिक जैने कि वेटिता एग्री एटीटू मतलब की 82 प्रकार के जैवीक ततों से बना हुआ एक एक्टिवेटर फॉर्म एक जैवीक खाद है मतलब की यह कोई क्यमिकल नहीं है सबसे पहली बात इसके अंदर कोई भी किसी पर वहगार का कोई केमिकल मिक्स नहीं किया गया मतलब एक एक एक् खादगा पावर बढ़ाना जमीन के उपर जो परत्य जो बन जाती है जिसकी वज़े से जमीन के अंदर आज कई न कई दिन प्रति दिन ओक्सिजन की मात्रा काम हो रही है पानी की नमी लंबे समय तक नहीं बनी रहती और जिस खाद के वज़े से जिन फंटिलाइजरों की शांवार जारी जमीन के अंदर जो पर्मी का प्रवार जीन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है जिसकी वज़े से कई न कई तो आज हम यहां पहले लेंगे और डोनों ग्लास के अंदर हम फड़ा सा अंदर पाने डालेंगे पानी से भरेंगे और चेक करेंगे कि कौन सा मतलब की आज विस्टीज का एगरी प्रोड़क्त किस तरह से मतलब की पानी को बहुत ही तेजी से जमीन के अंदर लेके जाता है तो यहां हम जानने की कोशिश करेंगे आपके सामने यहां दोनों ग्लास में मतलब की पानी लिया है और उस पानी के अंदर मतलब की हम एगरी टीटीटू मिलाएंगे इसके बाद में हम चेक करेंगे कि कौन सा मतलब की हमारा एगरी टीटू किस तरह से मतलब की पानी को बहुत तेजी से जमीन के अंदर लेके जाता है तो आपके सामने हमने यहां दो ग्लास रखे है और दोनों ग्लास के अं ेंगे मतलब के करीबन 8-10 मिला यहां है और पानी के बाद हम नहीं के अग्राइटीटे कुंदर मिला लेते हैं मतलब की आज आपके सामने आप देख रहे हैं कि दो गलास के अंदर पानी है और एक में वी अंदर अंदर हम पानी के अंदर मतलब की आज पूठे का जल्दी से पानी के अंदर नीचे की तरफ जा रहा है और एक जो होगा मतलब की जिसके अंदर हमने अग्री टीटी टू नहीं डाली है वहां क्या मतलब पिए अपने को रिजल्ट मिलताकै कि कोशिष करेंगे यहां विल्कुल पानी के नीचे तरफ बहुत तेजी से जा रहा है क dew मतलब हैं कि कि आप जबर है और दूसरा वारा टुकिपन है लिए तुम्एफ हां चीमा का जाता है ऑ錢 ही जयन दालता है पीर वी मतलब कि अदर तरफ नहीं जाता है दोस्तों तो यहां एक चीज शाब साफ बिल्कुल प्रूफ हो जाती है कि बिल्कुल मतलब पानी को बहुत तेजी से मतलब कि जमीन के अंदर तक यह लेकर जाता है तो हम ने पहला प्रूफ किया अब हम यहां हम और रेमो करेंगे मतलब के सामने दूसरा छाइक नेमो की पानी को जमीन के ऊपर बहुत तेजी से मतलब कि फिलाने का भी काम करता है जैसे कि माल लेते हैं कुठे का बहुत थोड़ा ठॉड़ा ली आल थोड़ी से मिनिट के लिए करेंगेomics क― कि ये ये मतलब की जमिल का टुकड़ा है और इसके ओपर हम थोड़ा सा मतलब की पानी डाले की कोशीश करें व हम च्छेक करेंगे कि क्या पानी मतलब की अंदर की की तारफ जा रहा है आप लेकिन फिर भी आप देख शकते हैं दोस्तों पानी को थोड़ा सा नहीं जा रहा है ना तो पानी उसकी जगह से हट रहा ना थो चल पारा है कि अंदर की तरफ बिल्कूल मतलब पानी जमीन के उपर जैसे पड़ा रहा है वैसे ही आज यहां भी पानी पड़ा रहा है मतलब कि बिल्कूल पानी मतलब की अपनी जगह से हटता नहीं है चलता नहीं है और यह क्यों नहीं चल पार रहा है इसका कारण में आपको बताओ पानी के अंदर दिन कि जारा यह बढ़ती जारहिए जिसकी वजह से पादने को पकड़ के रखता है कि बढ़ता जा रहा है अगर पानी समगर्डेस व्यश् schneller पड़ा रहेगा तो सूरिय प्रकास की गर्मी की वज़े से यह सूख कर बाप बनके मतलब की निकल जाएगा मतलब की इस पानी क्या कोई मतलब की जमिन को या तो हमारे प्रोदों को कोई वेनिपिट नहीं होगा जोस्तों तो एग्री 82 काम क्या करता है कि कहा पर भी हम कही पर के अंदर फोड़ा सा पानी के साथ इसको दो और जहां से पानी हम छोड़ते हैं इस पानी को साथ साथ उसको बुंद बुंद पानी के साथ जाने देना है एक क्या काम करेगा जो पानी की जोगंता इक map लिए के मतलब की पानी दो देखने की कोशिज करते हैं कि यहां हम थोड़ासा मतलग दो से तीन से चार भूंद हमने मालों कहीं है पानी हमने कई डाला तो दीरे-दीर आप देख रहे का पानी अपनी जगत से चलने लगा और दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-पानी मतलब कि बिल्कुल पूठे के सिथ होने लगा है और आप देख रहे कि बिल्कुल पानी मतलब की फैल चुका है और दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-दीरे-द तो जडों को मतलब की कहीं ना कहीं मतलब की घर्मिकी मात्रा कोम होती जदें अगर टकप जाएगी तो बुदधा मतलब की किसी बी बी कन्दीशन में किसी भी खालत में खड़े रहने के लिए मजबूत कर पाएगा दोस्तों यह हमारा दूसरा शरा चाहित अब आपको यहां एक तीसरा डेमोग्वाता जा रहा है आपके सामने और जो का मतलब हम प्रूप करेंगे यह किस तरह से खाद की जडूरियत को कॉम करता है तो यहां वा एक और ग्लास हम लेते हैं दोस्तों और उसी गलास के अंदर हम फिर से वापस मतलब की पूरे पानी से हम इस ग्लास को भरेंगे और पूरा मतलब पानी से हम भर देंगे ग्लास को आपके सामने बिल्कुल मतलब की पूरा सा पूरा ग्लास यहां भरा हुआ है ने हम चेक करेंगे कि किस तरसे मतलब की एकाद की जरूरियत को कम करता है किस तरसे क्राइव को जमीन के अन्दर लेके जाता है आज हम जानते हैन को 650 की साल के अंदर गाँ जाता था कि एक एकर मैंक्खवें जिस प्रती दिन न आप सभी लोग जानते हैं कि पोटा से ऐसी चीज है कि कभी वो पानी के साथ मतलब की मिलता नहीं है हम इसको मिलाने की कोशीज करते हैं देखते हैं कि यह पानी के साथ मिलता है के नहीं मिलता है बिल्कुल मतलब कि हम इतना हिलाने के बाद भी आप देख रहें बिल्कुल मतलब कि ये पानी के साथ बिल्कुल आपजर नहीं हो पाता है मतलब कि ये पानी के साथ मिलता भी नहीं है हम इसको उपर हिलाने के कोशिस करेंगे तो यह क्या हो गया उपर एक प्रध बन गई आप देख सकते हैं दोस्तों बिल्कूल एक पतली परब बन गई और यह परण आपको वही प्रूप करते हैं मैंने आपको आगे भी बताया कि जीस तरह से हम जब जमीन के ओपर खाट डालते हैं तो ज्यादा तर खाट क्या होता है कि जमीन के अंदर पूरी तरस अबजर नहीं हो पाते हैं क्या होता है कि माल दो कि हमने 50 kg खाट डाला तो जमीन के अंदर 5-10 kg खाट जमीन के अंदर फिगल के जाएगा तो बाकी का 30-40 kg खाट जमीन क पड़े रहने के वजह से पानि देते हैं तो पानि के साथ फीगल कि यह जमीन के अंदर लिकिन कई कहीं घमीन के उपर एक ऐसे परत्म बना लेगा जिसी परत्प की वज़े भ्लॉश जाते हैं वह पुरी तरह से न तो हवा मिल पाती है न तो पानी मिल पाता और कईनकई जणो का विकास जो होता है कईनकई जाता है जीसकी वजनकई हमारे विकास पढ़तो nesha nais 있सको मिला देते हैं और यह दो से 30 बुंद खाली हमने डालेंगे पानी में कवल माघारस ड़ डाली आप देख सकते हैं विलկ सब बीक हो misinformation, do you in 2013 तो यह कुल पानी के निचे चला गया दोस्तों टो यह प्रू've करता है कि हमारे जो रिए जो सब्सक्राइब करते हैं जुछ जमेन के अंदर मतलब की फीगल के नई तक नहीं जाते यह खादों को भी जमीन के अंदर दोस्तों कि दिन प्रति दिन कई न कई मतलब कि किट नाशक आज दिन प्रति बिन कई न कई भड़ते जा रहे हैं और ज्यादा तर किसानों को में आपको बताना चाहता हूँ कि हम कोई भी पौधा जो होता है हमारे खेत के अंदे जो कोई भी पौधा उसके पत्ते जो होते हमें सा मतलब की जमीन के दिशा के तरफ युई लटके हुए रहते हैं और ज्यादा तर हम ये भी जानते है की कोई भी करते हैं कि मतलब की पत्तों के नीचे चली जाएगी और ज्यादा तर हम लोग करते क्या है कि किसी भी दबाई का छिड़काव करते हैं तो हम पत्तों के उपर की तरफ करते हैं मतलब कि हम पीछे की तरफ नहीं करते हैं और यहादा तर केसी में होता है कि जब किसी पथो के उपर हम माना कर जब तो बख़सरी का ही जब कििसी इंसरी पया है कि किसी भी पंस नियुकि पहार है तो फानी के सरूप में नहीं होता है बिल्कुल मतलब की प्रेडर के रूप में हो जाता है और ज्यादा तर केसिस में होता क्या है कि अगर माल कि ऑफ़तों के स腌 छोड़ा साइग a ओफ मी ख़रें जमीन गेया जाता है और वाग़ी का जो पानी होता है पत्तों रह लेकिन वह कि स सुरूप परकात दोटोस्तों कि जब यह तो इसना उलता में उसने में 50% से ज्यादा मतलब प 250 और और नगा में से पहिंद से हैं Sum की फट यह देंग प्रकात की गर्मी की यह वाज़े से युद्ध बूंध बनी हुई जो पानी के जो बुंद होती है कि प मतलब कि हम दवाईों को चेन करते हैं लेकिन वास्तविक्ता कूछ अलग है दोस्तों आप देख सकते हैं यहां कि मतलब जो दवाई का चीडगाव करते हैं वह जो पानी पत्तों के अंदर जो अपजर होना चाहिए बिल्कुल पूरी तरह से अपजर नहीं हो पाता है आपको यह वीडियो में साथ साथ दिखाई देखा होगा कि हमने जो पत्ता जो पानी के अंदर डालाता तो पटास परसंट से ज्यादा पता तो बिल्कुल मतलब की पानी इसके साथ चिपकाई नहीं है यहां पानी के अंदर हमने पांच बूंद एग्रेटीटीटू के डाले हैं और इसी पत्ते को हम वापस फीर चैइस पानी और चैप करेंगे कि वापस हमें क्या रिजल्ट परात होता है क्या फिर वापस इस पत्ते के उपर पानी की बुंदे बनी रहती है या तो पूरा पानी फेल गया है आप देख सकते हैं दोश्तों यहां बिल्कून एक भी बू प्रत नहीं होने देदा और पानी से पत्त के लिए सब करेगी तो आज मैने आपको यह भी बता कि क्यों कीट नहीं मरते हैं और दूसरा विजन आपको दूसरा कारण में ने आपको यह भी बता कि किस तर से यह अपना अग्रियेटी टुट को मारने में भी सहायता करता है ऑ़ rice का तो यह हमारा मतलब की टुटास्मै अब यहां एक अरख जा रहा है जो भी पेस्टिशाइड की जादा आती प्रतिजिन कहीं कभी हम जानते है कि पेस्टिशाइड्स की महतरा तें प्रतिजिन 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 बढतेञे ए philosophical ज्यादा दर पेस्टिसाइट से होते को पानी के साथ कभी मिलते हैं नहीं है जैसे कि हमने यहां एक फ्रगाइब के अंदर आदा प्रगाइब की पानी कि अंदर चीज नदर डालेंगे और जिस-चीज का नाम है जिसको हम गोलते हैचा जो होता है खाता या कई नट पानी के साथ कभी मिलता है मतलब यह पानी के साथ और साथ पूल प्रिक पड़ाल पिखते हैं कि सोजिए दोस्तों कि मान के यह हमारी से यह 15-18 अभिल्कुल। सबक्राइब करते हैं ऽ्यादां है जब भी कोये हैं जब क्षिद को पानी दिए हैं पानिक बरने के बाद अंदर हम घजे करते ।記得 मिलते पानी के साथ दोमख कि जब देडिये और ज्यादा तर पेस्टी जो पानी के उपर पड़े के रहते हैं मतलब की अगर कि पानी की पर पड़ा रहे गा हमरा जो निकल के जो बाहर की आएंगा दवा ए Ecu प्रक् Kill-Schase iyanuAR ला जल्चर्ण शरीड जाकण कर रहे मतलब की ज़्यादा द्वाईअ क्या होता है जैसे पानी कम होता जैजा वैसे जबना कई का मतन स्पार झाएगी डोस्तोगत और लेकिन उस 215 मात्रक्रा की जो असर hybrid कि पश्टीज के अंदर यही चीज होती है कि पहानी के तरौ पूरी तरह से गोलते नहीं है इसकी वज़े से हुटे नहीं होते और इसकी वज़े से कीट काम क्या करता है कि कोई भी आप माल लोगे लिक्विर फ्म में अगर कोई प्रेस्टीशाइट से अगर माल लोग के अंदर अगर आप एक धक्कन मतलब की 10 ml के आधकास अगर आप माल लोग के अग्रिए टीटीटू बिला जेते हैं तो अग्रिए टीटू काम क्या करता है दोस्तों कि जो पेस्टीशाइट विल्कुल मत पानी के साथ भेलते नहीं है मतलब की पानी के साथ मिलते नहीं है उन पेस्टीशाइट को बिल्कुल आसानी से पानी की अंदर अबजर कर देता है मतलब की पानी के साथ मिला देता है और यहां आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने पहले पानी के अंदर बिल्कुल यह खाने का एक कर लए मतलब कि पादे अच्छी तरह सें मिल गए हैं कि यहां पैस्टिशाइट शी कि मात्रव लोगी नहीं क्योंकि जद्सर्व पानी पर करें तो कहीं नहीं प्रते जाये कि अगे और आज हम देख रहे हैं है जो पेस्टीशाइट अरसे दत साल पहले पांच ग्राम निस दो मिलता था वह पेस्टीशाइड आज आपको दोस्तों मैं आपको 50-50 ग्राम-500 ग्राम एक लिटर की पेस्टीशिंग में मिलने की शुरुआत हो गई है क्यों कि पेस्टीश की मात्रा को कम करते हैं कम कर सकते हैं जमीन को जहरेली होने से बचा सकते हैं दान को भी जहरेली होने से बचा सकते हैं इसके साथ साथ अगर जहरेला नहीं होगा तो इनसान भी मतलब की स्वस्त जीवन जी पाएगा दोस्तों तो यहां मैंने आपको प्रेक्टिकल करके मैंने का अपना एग्री 82 प्रोड़क्त मैंने आपको सुरू में पहले भी बोला था यह पानी की खपत को काम करता है यह भी मैंने आपको प्रूब किया यह खात की जरूरियत को काम करता है वो भी मैंने आपके सामने प्रूब किया यह पेस्टिशाइड का पावर बढ़ाने में काम तो आप सबी लोगों को मेरा एक ही निवेदन है आप सभी लोग गया इस्तमाल किजिए जादा से जादा अपने फसल को बढ़ाई है जादा से जएदा अपने उत्पादन को बढ़ाई है और पूरा मतलब कि मैं भी चाहता हूं कि अपना देश और गेनिक तरफ जाए और गेनिक तरफ आगे बड़े यही हमारा सपना है दोस्तों तो बस इतना ही हम ज्यादा तर हम आगे बात नहीं करेंगे और पड़क के बारे में आपको आगे जानकारी मिलती रहेगी अगर आपको हमारा वीडिय की बात करेंगे तो आपको नेच्ट हमारी प्रोड़क्त की वीडियो आपको मिल जाएगी और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है इस चैनल को आप सब्क्राइब करें दोस्तों तो आगे की वीडियो के लिए अब आप तैयार रहें स्थिव वेल दैंक्यों पांच से मेल का जो रेट है वो है थी त्री डबल सेवर मतलब कि तीन सो सत्यतेर रुप्या इसमें पांच लिटर में भी उपलोग जाए पाट लिटर का जो पेकिंग आएगा वह आएगा 32 रुप्य का और एक छोता मतलब की सेंपल पर आखे वह किवल मातर डेमों के लिए है वह आपको मिलेगा टू सिवंटी फावव में अब एक अप रुप्या इसमी न के लिएच्चिक में अहिज न रुप्या ज lays बास हमेंuje सेथेटर के लिएर एक करा शाय करता है